पुरानी पेंशन हम कहते हैं हम देंगे, किस आधार पर कह रहे हैं? इसलिए नहीं कह रहे हैं कि हम चुनाव के मंच पे खड़े हैं, हम इस आधार पर कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में हमने किया है, हम दे रहे हैं पुरानी पेंशन। भाजपा वाले कहते हैं इसके लिए पैसे नहीं है। मैं उनसे पूछना चाहती हूं कि बड़े बड़े उद्योगपति मित्र हैं आपके, उनके लिए बीसों हजार, तीसों हजार करोड़ रुपए का कर्ज आप माफ करने के लिए तैयार हैं, उसके पैसे कहां से आए? दस लाख करोड़, दस लाख करोड़ रुपए अपने बड़े बड़े उद्योगपति मित्रों के आपने कर्ज माफ कर दिए, उसके लिए आपके पास पैसे थे, लेकिन आपके पास उस कर्मचारी के लिए पेंशन के पैसे नहीं है। वो कर्मचारी जो जब नौकरी लेता है तो यही सोच के लेता है कि बुढ़ापे में मेरी कोई सुरक्षा होगी, बुढ़ापे में मेरा कोई साथ होगा, थोड़ा पेंशन मिलेगा, उसके लिए आपके पास पैसे नहीं है। लेकिन बड़े बड़े उद्योगपतियों के नाम लीजिए, उनके लिए पैसे हैं, उनके कर्ज माफ हो रहे हैं।
वाली ये सरकार नहीं चलेगी अब की बार। जुमला वाली ये सरकार नहीं चलेगी अब की बार। जुमला वाली ये सरकार नहीं चलेगी अब की बार। अरे वाली ये।
सरकार सरकार के जो नुमाइंदे पहले एनपीएस का गुणगान करते नहीं थकते थे, वहीं सरकार अब यूपीएस को लाकर एनपीएस में कमियां गुना रही है। वो दिन दूर नहीं जब यूपीएस व एनपीएस की खामियों को देखकर सरकार को वापस ओपीएस बहाल करना होगा। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, सरकार ने ओपीएस के मुद्दे से हट भटकाकर कर्मचारियों को यूपीएस में डाल दिया है और इसका असर ये पड़ा कि आगामी विधानसभा चुनाव से पहले कर्मचारियों ने जुटना स्टार्ट कर दिया है और पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर आंदोलन शुरू कर दिया है। और इसी को लेकर हो रहे आंदोलन में सरकार को चेताया गया है कि अगर सरकार यहाँ पर पुरानी पेंशन को बहाल नहीं करती है तो आगामी आने वाले विधानसभा चुनाव में कोई भी कर्मचारी एनपीएस या फिर यूपीएस को लेकर उनको वोट नहीं देगा। उन्होंने सरकार पर कटाक्ष करते हुए कहा, पहले तो आप बड़ी-बड़ी गुणगान करते थे एनपीएस को लेकर और अब उसमें खामियां बता रहे हैं। उन्होंने सरकार को चेताते हुए कहा कि कर्मचारियों ने लोकसभा चुनाव में वोट फॉर ओपीएस की चोट करके वर्तमान सरकार को प्रदेश में पांच लोकसभा सीटों पर सिमटा दिया था। वहीं वोट फॉर ओपीएस की मुहिम विधानसभा चुनाव में भी जारी रहेगी। राज्य के महासचिव ने कहा कि कर्मचारियों ने वोट फॉर ओपीएस की ताकत लोकसभा चुनाव में सरकार को दिखा दी है और अब वहीं वो ताकत यहाँ पर विधानसभा चुनाव में दिखाएँगे और सरकार को सत्ता से हाथ धोना पड़ेगा। दोस्तों, आप सभी को पता है मोदी सरकार ने 24 अगस्त को मोदी मंत्रिमंडल बैठक के बाद यूनिफाइड पेंशन स्कीम यूपीएस को मंजूरी दी है। यूपीएस के तहत केंद्र सरकार के कर्मचारियों की रिटायरमेंट के बाद निश्चित पेंशन मिलेगी, ऐसा कहा गया है। अभी तक केंद्रीय कर्मचारियों को न्यू पेंशन स्कीम का लाभ मिलता था। ये स्कीम 2004 में ओल्ड पेंशन स्कीम को खत्म करके आई थी। हालाँकि एनपीएस को लेकर भारी विरोध था और हाल ही में ओपीएस को दोबारा बहाल करने की मांग उठ रही है। इसके बाद पीएम नरेंद्र मोदी ने अप्रैल 2023 में तत्कालीन वित्त सचिव टीवी सोमनाथन की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया था और इस कमेटी ने राज्यों के वित्त सचिव, कर्मचारी संगठन, दूसरे स्टेक होल्डर से बात कर यूपीएस की सिफारिश की थी, जिसे सरकार ने मंजूर कर लिया, ऐसा सरकार का कहना है। लेकिन कर्मचारी कर्मचारी संगठन क्या कह रहे हैं, सुनिए। ओल्ड पेंशन स्कीम की मांग करने वाले तमाम संगठन यूपीएस से संतुष्ट नहीं है, इसे एनपीएस से भी खराब करार दे रहे हैं। उन्होंने यहाँ पर बताया कि सरकार ने यूपीएस के लिए किससे राय ली है, अपनी रिपोर्ट में क्या कहा, ये किसी को कुछ भी अंदाजा नहीं है, ना ही इस बारे में हमें कुछ पता है। वो कहते हैं कि यूपीएस को साल 2004 में ख़त्म की गई ओपीएस जैसा करार दिया जा रहा है, एनपीएस से अच्छा बताया जा रहा है, जबकि हकीकत ये है कि ओपीएस से कोसों दूर है, एनपीएस से भी ये खराब है और इसके पीछे वह तर्क भी गिनवाते हैं। सबसे पहले विजय कुमार बंधु कहते हैं कि अभी न्यू पेंशन स्कीम यानी एनपीएस में 10 परसेंट अंशदान कर्मचारी देता था, 14 परसेंट सरकार। आखिरी रिटायरमेंट के वक्त दोनों को मिलाकर जो पैसा है उसका 60 परसेंट कर्मचारी को लौटा दिया जाता है, बाकी 40 परसेंट पेंशन प्लान में जाता है। अब यूपीएस में कर्मचारियों को 10 परसेंट अंशदान देना होगा और इसका मतलब ये कि सरकारी कर्मचारी का पैसा जो अपने पास सरकार रखेगी वो पैसा तो वो अपने पास रखेगी ही, अपना अंशदान भी अपने पास रखेगी। ये सीधे सीधे घाटे की बात है। सेकेंडली उन्होंने कहा old pension scheme new pension scheme दोनों में प्रावधान है कि 20 साल की सेवा पूरी करने पर कर्मचारी पूरी पेंशन का हकदार होगा। अब यूपीएस में सेवा अवधि 5 साल बढ़ाकर 25 साल कर दी, तो एक तरीके से ये कर्मचारी के ऊपर दबाव डालने वाली बात है। थर्डली एक और पॉइंट जो हमारी असहमति है, ओपीएस में आखिरी कुल वेतन का 50 परसेंट के तौर पर मिलता था। अब यूपीएस में आखिरी 12 महीने के मूल वेतन का औसत निकालकर उसका 50 परसेंट दिया जाएगा। अगर 12 महीने के वेतन का औसत निकालेंगे तो संभव है कि ये आखिरी वेतन से कहीं कम हो। इस लिहाज से भी कर्मचारियों के लिए यूपीएस घाटे का सौदा है। फोर्थ वो कहते हैं ओपीएस में सेवन्थ पे कमीशन के अनुसार न्यूनतम पेंशन 9000 बनता था, अब यूपीएस में न्यूनतम पेंशन दस हजार रखी गई है। यह भी घाटे की बात है जो अप्रैल 2025 से लागू होता है और सेवन्थ पे कमीशन साल 2016 से लागू है।
एनपीएस में कुल जमा पूंजी का 60 परसेंट कर्मचारी को मिलता था। अब यूपीएस के अंतर्गत जमा पैसे में से कर्मचारी को कुछ नहीं मिलेगा। एक तरीके से कर्मचारी को घाटा ही घाटा यहाँ पर लगने वाला है। यूनिफाइड पेंशन स्कीम से असहमति जताने वाले एम्प्लॉय यूनियन की एक और दलील है। उनका दावा है कि अगर किसी कर्मचारी ने 60 साल से पहले स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति यानी वीआरएस ले लिया तो उसे पेंशन के लिए 60 की उम्र का इंतजार करना होगा। विजय कुमार जी कहते हैं कि मान लीजिए किसी कर्मचारी ने चौवन साल की उम्र में वीआरएस ले लिया तो उसे ग्रेचुइटी लमसम अमाउंट तो मिल जाएगा, जबकि पेंशन के लिए छह साल का इंतजार करना होगा। National mission for old pension scheme के राष्ट्रीय अध्यक्ष मंजीत सिंह पटेल कहते हैं कि एनपीएस में प्रावधान है कि अगर कर्मचारी की सेवा के दौरान मृत्यु हो जाती है तो उसके परिजन को 50 परसेंट पेंशन के रूप में मिलेगा। यूपीएस में ये प्रावधान नहीं है, एक तरीके से ये घाटा है। आपका क्या कहना है? वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।